बिस्म अल्लाह रुख्वान इरुहीम फिल्हाल एटेंडेंस से का सिलसला कंटीनू हुआ है बस दो से तीन मिनट तक वेट करते हैं और फिर लेक्चर का सिलसला शुरू करेंगे सिर्फ दो से तीन मिनट तक वेट करेंगे और फिर लेक्चर का सिलसला शुरू करेंगे आज़े हम लोग चैप्टर का एक बड़ा ही इंपोर्टन टॉपिक स्टार्ट करेंगे विच इस थर्मल एक्सपेंशन थर्मल एक्सपेंशन का टॉपिक हम लोग स्टारट करेंगे तो फिर हल एटेंडेंज कि स्ट्लसला container हैं और बस दो से चार्ज मिनट वेट करेंगे अटेंडेंस के लिए और फिर लेक्टर शुरू करेंगे फिलहल अटेंडेंस का सिलसला कंटिन्यू है और बस दो से चार्ज मिनट वेट करेंगे और फिर लेक्टर का सिलसला शुरू करेंगे अटेंडेंस हो रही है और दो तीन मिनट से ज़्यादा वेट नहीं करेंगे अटेंडेंस के लिए और फिर लेक्टर का सिलसला शुरू करेंगे सिलसला शुरू करेंगे हम लोग तरह पढ़ना शुरू करते हैं कल भी हमने अटेंडेंस कम होने की वज़ा से लेक्टर को आफ किया था अब डेली बेसिस पर लेक्टर को आफ करना तो पॉसिबल नहीं है ठीक है फिलाल हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं ओके सुडेंस देखी जब आज के लेक्टर में हम आपका थर्मल एक्सपेंशन के टॉपिक का बनाएंगे बेस यह टॉपिक कम से कम फोल लेक्टर में कम्प्लीट होगा मिनिमम तो टॉपिक की लेंड कितिनी है आप यह अंदालदा लगा सकते हो आज के लेक्टर में हम लोग थर्मल एक्सपेंशन पर आपका बेस बनाएंगे अच्छे तरीके से लेक्टर को समझेगा इस एक्सपेंशन का वर्ड है एक्सपेंशन का वर्ड एक्सपेंशन का वर्ड एक्सपेंशन से ड्राइव हुआ है एक्सपेंशन से ड्राइव हुआ है और एक्सपेंशन का मतलब होता है तू इंक्रीज इन साइज तू इंक्रीज इन साइज यानि किसी फिनामेना में जब किसी body का Size बढ़ता है जब भी किसी फिनामेना में body का Size बढ़ता है Size तो उस फिनामेना को हम लोग केते हैं Expansion अच्छा Expansion बहुत सारे Reason की विजा से हो सकता है हम लोग हर तरह के Expansion को नहीं पढ़ेंगे हम दो जो concept आप कर बनाएंगे वो होगा thermal expansion thermal का मतलब यहाँ पर heat लेंगे तो thermal expansion का मतलब यह हुआ कि हम किसी body को heat देंगे especially solid body को जब हम किसी solid body को heat देंगे और heat देने पर body का size बढ़ जाए heat देने पर body का size बढ़ जाए तो ऐसे phenomenon को हम लोग कहते हैं thermal expansion thermal expansion अब बहुत से स्टुरिंट एक point यहाँ पर clear कर लीजेगा मैंने आपको बताया कि thermal expansion का मतलब हुआ कि आपने body को heat दिया और body का size बढ़ गया ठीक है लिकिन ए question arise होता है न कि हमने body को heat दी हमने body को heat दी body का size भी बढ़ गया size तो बढ़ गया लेकिन body के अंदर internally किया हुआ heat देने पर body के अंदर internally क्या changes आई कि body का size बढ़ गया हमें नजर आ रहा है तो गोड़ से सुनिएगा students phenomenon क्या होता है phenomenon ये होता है ये एक solid body है solid body के molecules एक दूसरे के बड़े करीब होते है बड़े करीब होते है आप यहां से heat देते हो फर्स करो के energy आपने दिया 10 joule की जब energy देते हो heat देते हो तो molecules की energy बढ़ती है energy बढ़ने से velocity बढ़ता है velocity बढ़ने से collision बढ़ेगा और जब बराबर वाले molecules से collision तेज़ बहुगा तो नतीज़ा ये निकलेगा कि इन दोनों molecules के दर्मियान एक gap generate होगा एक space generate होगा ये space generate होगा ये space इतना कम होता है कि इनसानी आँख उसको देख नहीं सकती फिर क्या होगा इस phenomenon के दौरान ये energy shift हो गई second के पास अब second molecules के अंदर ये इस phenomenon होगा इसकी energy increase, इसकी velocity increase, collision तेज अब ये gap generate करेगा collision की वज़ा से टौ molecules के दर्मियान टौ molecules के दर्मियान जो gap बनता है ना वो तो इनसानी आँख नहीं देख सकती लेकिन जब तमाम molecules के दर्मियान बनने वाला gap आपस में add होता है जब तमाम molecules के दर्मियान बनने वाला gap add होता है तो net result size बढ़ने की शकल में देखता है तो और से सुनिएगा आप thermal expansion का मतलब होता है कि जब आप yield देते हो तो size बढ़ता है size बढ़ने का मतलब होता है molecules के दर्मियान gap का बनना molecules के अपने size में कोई तबदिली नहीं होती molecules के दर्मियान gap बनता है तो वो gap सारे के सारे जमा होते हैं तो net result हमें body का size बढ़ने की शकल में दिखता है जैसे for example मैं यहां खड़ा हूँ मेरे आज़ पास 4-5 लोग और खड़े हैं बड़े करीब-करीब तो यह हमारा area हो जाएगा जहां पर हम लोग खड़े हैं अब अगर मैं जोर से ठका मानूं इधर और इधर बंतीजा क्या निकलेगा मेरे और बरावर वाले के दर्मियान ए gap जनरेट होगी बरावर वाला थोड़ा आगे जाएगा overall size हमारे surrounding का क्या होगा बढ़ जाएगा तो thermal expansion का मतलब होता है वाले क्यूल्स के दर्मियान गैप का बना चलो यह point भी को गया clear अब वह से सुनिएगा हमारे पास जो solid body available है ना वो तीन तरीके से study की जा सकती है solid body number 8 एक first करो कि आपके पास एक iron rod है iron rod है जिसकी एक particular length होती है जिसकी एक particular length होती है height और breath measurable नहीं होता या measurable होगा तो length के मुकाबले में ना होने के बराबर अगर rod है तो अगर किसी ऐसी body को heat देते हो कि heat देने पार उसकी length बढ़ जाए length में expansion हो जाए तो ऐसे expansion को हम लोग कहेंगे linear expansion क्या कहेंगे linear expansion linear expansion इसमें सिर्फ जी जी बिलकुल सुनियो और से फर्स गरो कि आपके पास एक ऐसा body है जिसकी एक specific length है और height और breath length के मुकाबले में negligible है जैसे iron rod एक बहुत बड़ी rod है अब आप इसको heat दो heat दोगे तो क्या होगा? length increase होगा अगर heat देने पास सिर्फ length बढ़ता है length increase होता है तो ऐसे expansion को हम लोग कहते हैं linear expansion ऐसे expansion को हम लोग क्या कहेंगे linear expansion ऐसे expansion को हम लोग क्या कहेंगे linear expansion linear expansion ऐसे expansion को कहते हैं जिसमें सिर्फ length हो बढ़ता हो सिर्फ length हो लेकिन फर्स करो कि आपके पास एक ऐसा body है जिसके पास length और breath दोनों है जैसे tin sheet copy का page फर्सकर वो टीन की बनी हुए, टीन शीट है लेंथ है, ब्रेथ है, हाइट ना होने के बराबर है तो हम कहेंगे के टीन शीट के पास एक स्पेसिफिक एरिया है लेंथ इंटू ब्रेथ एरिया अब अगर किसी सॉलिड बॉडी को हीट देते हो और हीट देने पर उसका एरिया बढ़ता है तो ऐसे एक्सपेंशन को हम लोग कहते हैं शुपरफिस्यल एक्सपेंशन यानी एरिया बढ़ता हो लेकिन अब अगर एक ऐसा बॉडी है जिसके पास लेंथ भी है आईट भी है, ब्रेथ भी है जैसे for example ये body length भी है height भी है breath भी है यानि volume हो length height breath का मतलब है तीनों है volume है length height breath तीनों है यानि volume है जब किसी solid body को heat दो और उसका volume increase हो जाए तो ऐस expansion को हम लोग कहते हैं volumetric expansion volumetric expansion volumetric expansion यानि जिसमें volume increase होता हूँ अब गौट सुनिए कैस्टूडट्स superficial expansion superficial expansion ये हमारे syllabus का हिस्टा नहीं है ये हमारे syllabus का हिस्टा नहीं है linear expansion, volumetric expansion ये हमारे syllabus का हिस्टा है तो आज की क्लास में हम लोग linear expansion पे discussion करेंगे linear expansion पे discussions करेंगे linear expansion linear expansion फर्स कीजिए कि ये आपके पास एक रॉड है ये रॉड है ये रॉड है रॉड की initial length initial length ये है L naught initial length कितनी है L naught और initial temperature है T naught एक रॉड आपके पास है initial length L naught और initial temperature कितना है T naught ठीक है अब इस बॉड़ी को heat दीजिए ये बॉड़ी को मैंने heat दिया 100 degree Celsius तक फर्स कीजिए इस बॉड़ी में expansion हो गई इस बॉड़ी में क्या हो गई expansion कितनी expansion होई ये तो नहीं मालूँ assume करो कि ये expansion होई ये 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 हो गई अब यहां से लेकर यहां तक को क्या बोलोगे यहां तक को बोलोगे final length क्या बोलोगे final length L1 और ये जो red वारी लाइन है ये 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 वारी लाइन इसको बोलोगे change in length change in length जो के final length minus initial length के बराबर होगा जब ये experiment आप कर लो तो एक छोटा और experiment करो वो क्या इसी material का इसी material का एक और order ले लो इसी material का एक और order ले लो ये ले लिया ये ले लिया इस वाले रोड और इस वाले रोड में क्या फर्क है इस वाले रोड फर्क बस तरी विचना सा है कि एक की length जादा एक की length एक कम है बाकि कोई फर्क नहीं है material भी यह यह है area of protection भी यह यह है सब्सक्राइब लेंद के और एक की जूर सेम इसको भी 100 डिग्री सेल्शियस दो कि स्टूडेंट्स जड़ा एक मिनिट आप लोग उज़रा वेट कीजिएगा ठीक है इतना ही same temperature भी same इस body में expansion होगी इस body में expansion कितनी होगी इतना ही इससे कम या इससे ज्यादा answer is इससे इससे ज्यादा इससे ज्यादा अभी बताता हूँ क्यों बहुत से सुनोगे अभी अभी मैंने बताया था यहाँ पर कि thermal expansion का मतलब होता है molecules के दर्मियान gap का बनना तो मतलब यह होता है कि जिस body के अंदर number of molecules ज्यादा होंगे उसके अंदर gaps ज्यादा बनेगा body का size कम है तो number of molecules कम है molecules कम है तो molecules के दर्मियान gap overall कम होगा यहाँ पर number of molecules ज्यादा है दो मॉलिक्यूल के दर्मियान तो गैप एक जैसा होगा इसमें भी इसमें भी लेकिन यहाँ पर नमबर ओफ मॉलिक्यूल ज्यादा है तो मॉलिक्यूल के दर्मियान जो ओर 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 गैप बनेगा वो भी क्या होगा वो भी ज्यादा होगा और thermal expansion का मतलब होता है heat देने पर molecules के दर्मयान gap का बनना space का generate होना तो जिस body के अंदर number of molecules ज़्यादा होंगे expansion इस situation में ज़्यादा होगी यानि इसके अंदर change in length ज़्यादा है तो इसका मतलब यह हुआ initial length come, change in length come initial length ज़्यादा, change in length ज़्यादा इसका मतलब वहाद दो में ज़्यादे के directly proportional है तो directly proportional को ऐसे लिखोगे delta L directly proportional to L0 यह पहला assessment है इसी तोटा से experiment और कर लेजे इसी size का एक और और ले ले लिजे इसी size का मैं इसी में edit कर देता हूँ इसी size का इसी size का एक और और ले लिया इसी size का material भी यही अब फर्ग यह है कि इसको temperature 100 नहीं बलके 500 degree Celsius दिया temperature 100 के बजाए कितना दिया 500 degree Celsius अब इस body के अंदर expansion कितनी होगी इतना ही इससे कम या इससे जादा answer is इससे स्यादा क्यों बिलकुल करें क्यों यह temperature है temperature energy की एक form है जिस body को energy ज़्यादा दो उसमें ज़्यादा work होगा यहां पर work किस शकल में हो रही है expansion की शकल में हो रही है तो इसका मतलब है expansion ज़्यादा होगी temperature कम changing length कम temperature ज़्यादा change in length ज़्यादा दो ने एक दूसरे की क्या हुआ directly proportional तो इसको ऐसे लिखोगे कि change in length directly proportional है change in temperature के this is number 2 equation 1 और 2 को compare कर लिजे comparing equations comparing equations 1 and 2 delta L delta L one time delta L proportional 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 L not delta T L not delta T delta L is equal constant proportional हटाओगे is equal constant लगाओगे L not delta T delta L is equal to यहाँ पे constant इस्तमाल करते हैं alpha alpha यह सब as it is और इस alpha को कहते हैं coefficient of coefficient of linear expansion linear expansion अब देखिए coefficient और linear expansion को ऐसे define करोगे पहले जड़ा practical concept देखो definition बाद में करते हैं alpha होता क्या है first कीजे के मैंने आप एक rod दे ली और मैंने कहा इसका मुझे alpha निकाल कर दो I have given you a rod and the question is calculate its alpha means coefficient of linear expansion आप क्या करोगे जिस rod के लिए alpha calculate करने के लिए कहा गया है आप सबसे पहला काम करो उसकी length 1 meter ले लो length कितनी ले लो 1 meter ले लिया ठीक है फिर उस rod का temperature note कर लो कर लिया अब उस rod को heat दो अब उस rod को heat दो चलो देना शुरू किया जैसे ही rod का temperature 1 degree Celsius rise कर जाए 1 degree only heat देना बन कर दो जब heat देना बन कर दिया न तो अब देखना कि उस rod में कितनी expansion हुई है वो जो expansion हुई होगी न वो alpha की value है वो value इतनी minor सी छोटी सी value होती है कि आप ऐसे इंदा सा लगाओ कि point के बाद पहले four digits में zero होगा फिर कोई value शुरू होगी फिर कोई digit शुरू होगा इतनी small value होती है लेकि इसकी proper definition क्या है वो सुनोगोर से l not delta t alpha के साथ multiply इदर आकर क्या हो जाएगा divide तो आप इसको लिखोगे delta l divided by l not delta t बराबर है alpha के अब इसको पढ़ते है change in length क्या पढ़ते है change in length जब भी कोई change होने वाली value जब भी कोई change होने वाली value actual length से divide हो जाए actual length से divide हो जाए तो इसको पढ़ा जाता है fractional change in length तो इसको पढ़ा जाता है Fractional Change in Land तो इसको क्या पढ़ोगे इसको क्या पढ़ोगे इसको पढ़ोगे Fractional Change in Land चलो यह हो गया Delta Delta का मतलब होता है Rise Increase Change इस सब इसका मतलब है T का मतलब तमरी चाहिए ठीक है इले देखीगा यह है Change in Volume इसको Actual Volume से यानि Initial Volume से डिवाइड कर दो तो इसको पढ़ोगे Fractional Change in Volume यह है Change in Waveland Actual Waveland से डिवाइड कर दो इसको पढ़ोगे Fractional Change in Waveland यानि जब भी कोई Change होने वाली Value Actual Value से डिवाइड हो जाए तो उसके साथ वर्ड ही इस्तमाल हो जाता है Fractional तो इसको पढ़ेंगे Fractional Change in Length Delta का मदलब Rise Change T का मदलब Temperature यह ले लो 1 degree Celsius या 1 Kelvin तो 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 जाएड का मदलब Fractional Change in Length Fractional Change in Length To Rise in Temperature To Rise in Temperature 1 degree Celsius or 1 Kelvin 1 degree Celsius or 1 Kelvin is called Alpha Fractional Change in Length To Rise in Temperature 1 degree Celsius or 1 Kelvin is called Alpha यह इसकी प्रोपर दपनेशन यह इसकी प्रोपर दपनेशन यह इसकी प्रोपर दपनेशन यह इसकी प्रोपर देखनी जह इसका Change in Length इसका यूनिट मीटर इसका यूनिट क्या होगा? मीटर L-Naut Initial L इसका यूनिट भी क्या होगा? मीटर Δेल्टा T इसका क्या होगा? या तो Celsius ले लीजिए या Kelvin दोनों option आपके पास है हमने ले लिया Kelvin मीटर से मीटर कैंसिल Kelvin को उपर लेका जाएए तो यह होगा Kelvin inverse और अगर मैं degree Celsius लेता तो यह उपर आकर क्या होता? Inverse degree Celsius यह अलफा का यूनिट है Inverse Kelvin या Inverse degree Celsius Clear students तीक है? अब एक कम और कीजिए इसे equation number 3 का नाम दीजिए इसे equation number 3 का नाम दीजिए मैंने का equation 3 can be written as equation 3 can be written as written as delta L यह चेंज इन चेंज इन लेंथ चेंज इन लेंथ को कैसे लिख सकते हो? final length minus initial length चेंज इन लेंथ को कैसे लिख होगे? final length minus initial length तो delta L की जगा लिखा final length minus initial length equal अपनी जगे पर right hand side को यह दे इस कॉपी किया alpha L0 delta T L0 in a negative का इस side जाकर क्या होगा? positive so L1 is equal to L0 plus alpha L0 delta T L1 is equal to L0 कामन लिजिए यहां से क्या रहे गया? 1 plus यहां से क्या रहे गया? alpha यह क्या रहे गया? delta T so students यह आगया final length अपनी का लिखा by using this formula you can calculate the final length in the phenomenon of linear expansion यह final length का फॉर्मुला यह coefficient और linear expansion का फॉर्मुला यह change in length वालुम करने का फॉर्मुला so students यह था आपके पास linear expansion का topic इस topic में मैंने आपका base बनाया है मैंने फिर शुरू में आपको बताया था कि यह topic जो अभी हमने पढ़ना शुरू किया है कम से कम four lectures में complete होगा minimum यह इसका पहला lecture था फिलाला भी हमारे पास तक्रीवन 10 minute time तो है लेकिन अगला segment discuss नहीं कर सकते वो incomplete रह जाएगा और फिर आगे तक्रीबन आपकी चार दिन तीन चार दिन चुटिया है student मैं आपको यह बता दूँ कि Monday के दिन आपकी regular class नहीं होगी इद की वज़ा से Tuesday से आपकी regular class फिर शुरू हो जाएगी जब Tuesday को आपकी regular class शुरू होई students तो यह linear expansion का topic thermal expansion, linear expansion का topic अच्छे तरीके से revise कर लिजेगा revise कर लिजेगा मैं इसका भी screenshot भी भेजूँगा इस topic के notes भी भेजूँगा fair copy पे लाजबन fair भी करनी है और जब Tuesday के दिन lectures के लिए आए तो topic को अच्छी तरीके से revise कर कर के आएंगे नमबर एक, नमबर दो Tuesday के दिन हम लोग इसका अगला segment volumatic expansion है linear और volumatic expansion में conceptually कोई फर्क नहीं है बस length की जगा volume इस्तमाल करेंगे तो उस दिन हम लोग volumatic expansion पढ़ेंगे इसके इलावा एक numerical भी करेंगे तो syllabus की book और scientific calculator ये दोनों चीज़ें भी अपने साथ उस दिन रखिएगा Tuesday के दिन जब lecture लेने बैटे एक तो इसको revise करेंगे नमबर टू syllabus की book और scientific calculator के साथ lecture लेने बैठिएगा ताके lectures के दौरान आपको कोई problem face ना करना पड़े तो students आज के lecture से किसी के पास कोई सवाल है तो कर लीजिए आज के lecture से किसी के पास कोई सवाल है तो कीजिए जी अब्राइब ये ये जो मैंने आपको बताया है ना ये mcq में तो आ सकती है सुनो सुनो mcq में तो कोई भी चीजिए कहीं से भी आ सकती है theoretical question जो बनता है ना theoretical question उसमें से ये segment पूछा जाता है defined coefficient or linear expansion and this this also prove that this ये ये एक के lecture में से अगर धर्मियान में से कुछी चीज निकाल कर पूछे तो हम ये पूछेंगे defined coefficient or linear expansion और जब किसी term की definition पूछा जाए तो definition के साथ उसके signal लिखेंगे formula लिखेंगे unit लिखेंगे by default ये लिखना है आपको अधर्वाइस अगर linear expansion अगर पेपर ने पूछे तो हम कहेंगे वर्ट यू मीन भाई thermal expansion explain the phenomena of linear thermal expansion ऐसे पूछा जा सकता है short में जी इब्राहिम क्या फिर से पूछो क्या कह रहा हूँ कि आ सकती है यह ना यह बिल्कुल आ सकती है क्यों नहीं आ सकती है अधर्वाइस की किसकी बात करो यह तो है फ्रेक्ष्णल चेंज फ्रेक्ष्णल चेंज इन लेंग आ तो alpha की definition पूछी जा सकती है ना अधर्वाइस की definition पूछी जा सकती है जी फ्रेक्ष्णल चेंज इन लेंग यह समझना आ गया तुमको डेल्टा का मतलब राइस ठीक है तंप्रेश्णल का मतलब यह वन डिग्री सेल्चियस और वन केल्विन सही है अधर्वाइस को मिला दो फ्रेक्ष्णल चेंज इन लेंग तो राइस इन तंप्रेशर वन डिग्री सेल्चियस और वन केल्विन इस कॉल्ल कोफिशेंट और लीनियर एक्सपेंशन अब मैं समझाता हूँ एक मिनट किसी बॉड़ी का तंप्रेशर जब वन डिग्री सेल्चियस इंक्रीज करवाते हो वन डिग्री सेल्चियस तो उस बॉड़ी की लेंट हैंगे जो तब्दीली आती है ना उसको कहते अलफा सही है यह फिर मैं इस लेक्टर का रिकॉर्डि लेक्टर भी आपको भेज दूँगा उसमें आप उसको देख लिजेगा ठीक है ठीक है वेलकम जी और कोई सवाल ठीक है सुड़िंट तो फिर आज का लेक्टर हम लोग यहीं पर स्टॉप करेंगे आप सब अजना बड़ा ख्याल रखेगा इन्शालला आप से मुलाकाथ ईद के बाद होगी